अपरिमेय संख्या, जिस संख्या को p बटे क्यू के रूप में नहीं लिखा जा सके उसे अपरिमेय संख्या कहते हैं। Q बराबर नहीं है ज़ीरो के। सभी रूट वाली संख्या जिसका पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलता है वह सब अपरिमेय संख्या होती है। जैसे रूट क्यू एक अपरिमेय संख्या है जहाँ क्यू पूर्ण वर्ग संख्या नहीं है। इसी तरह से root three, root five, root seven, उन्हें रूट में ऐसी संख्या लिखे जिसका पूरा पूरा वर्गमूल नहीं निकलता है उसको अपरिमेय संख्या कहा जाता है। अशांत अनावर्ती, अशांत माने जो कभी समाप्त नहीं है, अनावर्ती माने वह संख्या बार बार नहीं आए, वह भी अपरिमेय संख्या होती है। जैसे two point zero one zero one one zero one one zero, ये सब अशांत है, अनावर्ती संख्या है। इसमें एक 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 जीरो के बाद ये जो एक है एक एक बार बढ़ते जाता है, इसको अशांत अनावर्ती संख्या कहा जाता है। पाई एक अपरिमेय संख्या है और पाई एक अपरिमेय संख्या क्योंकि पाई का जो मान है वह थ्री पॉइंट वन फोर इस तरह से होता है, वह अनंत तक जाता है, वह कभी पूरा पूरा नहीं कटता है और अनावर्ती भी है। अब उदाहरण के लिए दो और तीन के बीच में दो परिमेय संख्या और दो अपरिमेय संख्या ज्ञात करनी है। तो परिमेय संख्या ज्ञात करने के लिए कई विधियां हैं, जिसमें दो आसान विधि है। जैसे दो और तीन के बीच में 2.3 लिख सकते हैं, 2.4, 2.5, 2.6 जो भी है तो कोई भी दो संख्या लिख देंगे। और एक दूसरी विधि है कि दो और तीन के बीच में दो परिमेय संख्या ज्ञात करनी है तो तीन से गुना करेंगे, जैसा कि कल बताए थे, तो दो तिया छः, छः बटे तीन और ये हो गया नौ बटा तीन। तो छः और नौ के बीच में सात है और आठ है, तो सात बटा तीन और आठ बटे तीन, यही आंसर हुआ। ये दो तरीका हुआ। अब दो अपरिमेय संख्या ज्ञात करने के लिए दो को हम क्या लिख सकते हैं, रूट फोर, फोर का वर्गमूल दो होता है और रूट नौ का वर्गमूल तीन होता है, इसलिए तीन को रूट नाइन लिख दिए। अब चार और नौ के बीच की कोई संख्या ले लेंगे, जैसे पाँच छः सात, तो root five, root six, root seven, root eight, ये सब अपरिमेय संख्या है। एक ये तीन बटे पाँच और चार बटे पाँच के बीच दो अपरिमेय संख्या लिखें तो तीन बटे पाँच को पॉइंट में लिखेंगे तो जीरो पॉइंट सिक्स और चार बटे पाँच को लिखेंगे जीरो पॉइंट एट, तो जीरो पॉइंट सिक्स को zero point six three six three three six three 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 six, ये सब हो गया। इसी तरह से जीरो पॉइंट छः और सात है तो इसको ऐसे भी समझ लो कि साठ है और ये अस्सी है, तो इसके बीच की कोई भी संख्या ले सकते हैं, जैसे सेवेंटी वन तो जीरो पॉइंट।